आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप लोगों ने उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे तो आप सभी जानते हैं कि करंट अफेयर्स से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस अच्छी खासी संख्या में आते हैं। फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की बात कर लीजिए या स्टेट PCS की बात कर लीजिए, जिसमें आप देखिए यूपी PCS हो गया, बिहार PCS, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश PCS, या आप देखिए सेंट्रल लेवल पर भी तमाम एग्जाम होते रहते हैं SSC, Bank, Railway के, या स्टेट राज्य स्तर पर आप देखते हैं शिक्षक भर्तियों के लिए होते रहते हैं, पटवारी के लिए होते रहते हैं, कांस्टेबल के लिए होते रहते हैं, दरोगा एसआई के लिए होते रहते हैं। तो आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी करें उसके कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर और उसका सिलेबस ज़रूर अच्छे से पढ़ा करिएगा। आज की इस क्लास में हम लोग अक्टूबर महीने में, अक्टूबर 2022 में जो भी घटनाएं घटी हैं उनसे आपकी परीक्षाओं के लिए किस तरह के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस बन सकते हैं उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और इससे पहले आप देखिए जनवरी से लेकर सितंबर महीने तक की सभी करंट अफेयर्स की घटनाओं को, उनके से बनने वाले क्वेश्चंस को हम लोग देख चुके हैं। मंथली करंट अफेयर्स के नाम से एक आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसी में सभी को आपको क्लासें मिल जाएंगी, 2021 की हो या 2022 की हो। इसमें पहला क्वेश्चन हमारे सामने दिया गया है, ये पूछ रहा है कि प्रतिवर्ष यानी कि हर साल अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस कब मनाया जाता है। ये आप देखते हैं कि बूढ़े लोग होते हैं ना, ओल्ड एज हो चुकी होती है जिनकी, उनकी बात हो रही है। एक अक्टूबर, तीस सितंबर, दो अक्टूबर, अट्ठाईस सितंबर को। और इसे मनाया क्यों जाता है? एक तरह से आप लोग याद रखिएगा, इसे मनाने का उद्देश्य यही है कि जो वृद्ध रह रहे हैं दुनिया भर में, उम्रदराज लोगों के साथ उन होने वाले भेदभाव को ख़त्म किया जाए, अपमानजनक व्यवहार, उपेक्षा और अन्याय पर रोक लगाई जा सके और लोगों को जागरूक किया जा सके कि उनकी भी ये स्थिति आना, आनी है, एक प्रकृति का नियम है। और एक अक्टूबर को ये मनाया जाता है। इस बार की थीम क्या रखी गई? वृद्धजन दिवस की थीम रखी गई है बदलती दुनिया में वृद्धजनों का अनुरूपण। और एक तरह से आप देखेंगे तो रे, resilience of older person in the changing world. और इसके इतिहास की अगर हम लोग बात करें तो चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे में वृद्ध जनों के लिए अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस, वृद्ध जन दिवस घोषित किया गया था। और इसके बाद आप देखेंगे एक अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन, वृद्ध जन दिवस के रूप में मनाने की घोषणा हुई थी और 1 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को पहली बार ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया गया था। यहाँ एक और संस्था की स्थापना हुई है, बात हुई है संयुक्त राष्ट्र महासभा, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। इस तरह की संस्थाओं के बारे में आप लोग एक सामान्य जानकारी जरूर याद रखिएगा। और संयुक्त राष्ट्र महासभा संयुक्त राष्ट्र के जो छह अंग हैं उनमें से एक है, ये भी एक है, और इसकी स्थापना 1945 में हुई थी, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और संयुक्त राष्ट्र की अगर हम लोग बात करें यूएन की, तो आप सभी जानते हैं कि यूनाइटेड नेशंस की बात कर रहा हूँ। 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो इसमें ए ऑप्शन लगाएंगे और इसकी पीडीएफ टेलीग्राम पर डाल दी गई है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, हर वर्ष अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस अक्टूबर महीने की किस तारीख को मनाया जाता है? किसकी बात हो रही है? अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाने की बात हो रही है। 1 अक्टूबर, 3 अक्टूबर, 5 अक्टूबर, 8 अक्टूबर। तो कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 1 अक्टूबर को। 1 अक्टूबर को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाते हैं और प्रतिवर्ष 1 अक्टूबर को उन लोगों को का सम्मान करें करने और सहारा सराहना करने के उद्देश्य से मनाया जाता है जो दिन रात खेतों में मेहनत करते हैं, कॉफ़ी की खेती करते हैं। और अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी संगठन ने साल 2005 में 2015 में इटली में पहली बार विश्व का कॉफ़ी दिवस की शुरुआत की थी 2015 में। ठीक है, ये भी आप लोग 2015 से शुरू हुई थी इटली से, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इंटरनेशनल कॉफ़ी ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो उन्नीस में इसकी स्थापना हुई थी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसमें कॉफ़ी बहुत सारे लोगों को पसंद भी होगी, बताइए किसे पसंद है। प्रतिवर्ष 30 सितंबर को किन की पुण्यतिथि पर अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस की बात हो रही है। Saint Paul, Saint Jerome, Saint Agatha, Saint George. तो ये आप देखेंगे किसकी उसमें मनाया जाता है? सेंट जेरोम, बी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है इसमें। और 30 सितंबर को सेंट जेरोम की पुण्यतिथि पर यह दिवस मनाया जाता है। और दुनिया भर में अनुवाद समुदाय की एकजुटता दिखाने के लिए इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ ट्रांसलेटर्स द्वारा अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद विषय की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी। तो ये भी आप लोग उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरुआत हुई थी इसकी, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। इसमें क्या लगाओगे? बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किसी चिकित्सा के क्षेत्र में 2022 का नोबेल पुरस्कार मिला है? किसका नोबेल पुरस्कार? सबसे पहले तो नोबेल पुरस्कार के बारे में आप लोग जान लीजिए। अल्फ्रेड नोबेल का नाम आप लोग सुने होंगे, और अल्फ्रेड नोबेल की बात होती है तो इनकी भी बात कर लीजिए। इनका जन्म कब हुआ था? इन्हें नोबेल का दाता भी कहते हैं आप लोग। अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल का जन्म कब हुआ था बताइए, कुछ मालूम है? 21 अक्टूबर 1833 में इनका जन्म हुआ था, और इसीलिए आप देखते हैं कि अक्टूबर महीने में घोषित किए जाते हैं और 10 दिसंबर 1896 में इनकी डेथ हो गई थी। इसीलिए आप देखते हैं कि घोषित हो जाते हैं ये सम्मान कब, पुरस्कार अक्टूबर में और दिसंबर में ही वितरित किए जाते हैं। अल्फ्रेड नोबेल एक स्वीडिश रासायनिक अभियंता, आविष्कारक, व्यापारी और लोक परोपकारी व्यक्ति थे, और नोबेल पुरस्कार की स्थापना के लिए अपने भाग्य जो वसीयत थी उनके लिए इन्होंने पूरा दे दिया, एक तरह से उसी के हिसाब से दी जाती है। और अल्फ्रेड, अगर हम लोग पुरस्कारों की बात करें तो 1901 से शुरू हुए थे। कब से? 1901 से आपके नोबेल पुरस्कार शुरू हुए थे। और भौतिकी, रसायन विज्ञान, शरीर की ये क्रिया विज्ञान, चिकित्सा, साहित्य और शांति के क्षेत्र में दिया जाता है। और ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए, स्वीडन में मिलते हैं बाकी सभी पुरस्कार, केवल नॉर्वे में शांति का पुरस्कार दिया जाता है। और अर्थशास्त्र का पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार दिया गया था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। 1968 में स्वीडिश केंद्रीय Bank ने एक तरह से इस पुरस्कार की स्थापना की थी, और किसकी? इकोनॉमी अर्थशास्त्र में, और पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था, बाकी 1901 से शुरू हो चुके थे। तो बताइए किसे दिया गया है? Eli Joss, George Mathews, Svante Paabo, Andy Buckley. तो ये आप सभी को मालूम होगा, चिकित्सा के लिए दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार यानी कि नोबेल पुरस्कार की घोषणा हुई है, और ये स्वीडिश अनुवांशिकी विद स्वांते पाबो को दिया गया है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और यह सम्मान विलुप्त होमोनिन और मानव विकास के जीनोम से संबंधित उनकी खोजों के लिए दिया गया है। और पिछली बार ये पुरस्कार डेविड जूलियस और अर्डेम पटापोटियन को संयुक्त रूप से दिया गया था, तो इस बार स्वांते पाबो को दिया गया है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के महानिदेशक बने हैं? किसके? सीआरपीएफ के महानिदेशक बने हैं। Sujay Lal Thaosen, Rakesh Kumar Asthana, Anish Dayal Singh, Manoj Kumar Mago. Central reserve police force की बात करें तो आप देखेंगे 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो इसमें सुजय लाल थाउसेन हो गए। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसमें क्या है? ए ऑप्शन बिल्कुल सही है।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष किस व्यक्ति के जन्मदिन पर दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है? Nelson Mandela, Paul Watson Watson, Margaret Sanger, Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi को तो आप जानते होंगे, इनके बिना तो काम चल ही नहीं सकता है। तो आप देखिए कि इसमें महात्मा गांधी लगाओगे आप लोग। महात्मा गांधी के जन्मदिन पर 2 अक्टूबर को दुनिया भर में आप देखिए अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। और कहा जाता है कि अहिंसा के दर्शन का विकास गांधी ने प्रसिद्ध रूसी लेखक लियो टॉलस्टॉय या तालस्तोय के साथ मिलकर किया था। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 15 जून 2007 को एक प्रस्ताव पारित कर विश्व भर में से यह आग्रह किया था कि शांति और अहिंसा के विचार पर अमल करें और महात्मा गांधी के जन्म दिवस को अहिंसा दिवस के रूप में मनाएं। और इस बार की थीम रखी गई है से नो टू वायलेंस रखी गई है। यही अगर हम लोग महात्मा गांधी के बारे में बात कर लें कि इनका जन्म कब हुआ था, 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में इनका जन्म हुआ था और 30 जनवरी 1948 में इनकी हत्या कर दी गई थी बिरला हाउस नई दिल्ली में नाथूराम गोडसे के द्वारा गोली मारकर। ठीक है, चलिए तो इसमें डी ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक है। क्या है डी ऑप्शन? अगला क्वेश्चन है 2022 के स्वच्छता सर्वेक्षण में कौन लगातार भारत का छठवीं बार सबसे स्वच्छ शहर रहा है? लगातार, तो आप लोग समझ गए होंगे कि किसकी बात हो रही है, बताइए। इसमें आपका लखनऊ, सूरत, इंदौर, पणजी। तो आपको बता दूं कि इंदौर छठवीं बार ये लगातार टॉप पर रहा है। और एक बात याद रखिएगा, स्वच्छ सर्वेक्षण का आयोजन 2016 में किया गया था और एक तरह से दुनिया का सबसे बड़ा शहरी और सफाई स्वच्छता सर्वेक्षण है ये। इसमें एक तरह से आप देखिए कि लोग ध्यान दें और सुरक्षा की ओर आप सुरक्षित रहें, स्वच्छता बनाए रहें। ठीक है, उसी की बात हो रही है। इंदौर की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश की बात हो रही है। मध्य प्रदेश का एक शहर है इंदौर। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से लगती है। क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर है। और यहाँ आप देखें विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी कितनी सीटें हैं? लोकसभा में 29 सीटें हैं। शिवराज सिंह चौहान यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए बताइए? वैसे तो रखना चाहिए। और इनसे क्वेश्चंस भी कई बार आप देखते हैं कि पूछ लेता है आप लोगों से, क्या कर लेता है, पूछ लेता है।
चलिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कितने विज्ञानियों को भौतिकी के लिए 2022 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? नोबेल पुरस्कार की बात हो रही है, किसकी? नोबेल पुरस्कार की बात हो रही है 2022 के। 2 3 4 5, तो बताइए किन्हें मिला है? ये आप सभी जानते हैं कि किन्हें मिला है, 3 को मिला है। किन्हें? 3 को दिया गया है। 2 को या 3 को? 3 को दिया गया है। सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है और 2022 के लिए Alain Aspect, John F Clauser और एंटोन जिलिंगर को दिया गया है। संयुक्त रूप से यह पुरस्कार दिया गया है। और ध्यान दें, इनको क्वांटम मैकेन-, मैकेनिक्स के क्षेत्र में उनके कार्य के लिए एक तरह से दिया गया है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और का फिजियोलॉजी और मेडिसिन चिकित्सा के क्षेत्र में किसे दिया गया था? प्रोफेसर स्वांते पाबे को, पाबो को। स्वीडिश जेनेटिक्स ने मानव जाति के दो शुरुआती पूर्वजों को आनुवंशिक पहचान की खोज की और इस प्रक्रिया में मानव विकास पर एक नया रास्ता खोजा था स्वांते पाबो ने, इसलिए उन्हें दिया गया था। और देखिए भारतीयों की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि साहित्य के लिए 1913 में सबसे पहले रविन्द्रनाथ टैगोर को दिया गया था और फिर भौतिक विज्ञान में 1930 में सी वी रमन को दिया गया था। उन्नीस सौ उन्यासी में शांति के लिए मदर टेरेसा को दिया गया था। उन्नीस सौ अंठानवे में अमर्त्य सेन को दिया गया था अर्थव्यवस्था के लिए इकोनॉमी के क्षेत्र में। 2014 में कैलाश सत्यार्थी को दिया गया था शांति के क्षेत्र में, बचपन बचाओ आंदोलन से जुड़े रहे हैं कैलाश सत्यार्थी। 1968 में फिजियोलॉजी और चिकित्सा में दिया गया था हरगोविंद खुराना को। ये आप देखें ब्रिटिश भारत में इनका जन्म हुआ था। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को भौतिक विज्ञान के लिए उन्नीस सौ तिरासी में दिया गया था। ये ब्रिटिश भारत में इनका जन्म हुआ था। और वेंकी, वेंकट रमा, रामाकृष्णन को रसायन विज्ञान के लिए 2009 में यूनाइटेड, ये भारत में जन्मे थे लेकिन यूनाइटेड किंगडम की इन्होंने सदस्यता ले ली। अभिजीत बनर्जी अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में 2019 में भारत में इनका जन्म हुआ था लेकिन अमेरिकी नागरिक बन चुके हैं। और तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इनके बारे में। और किसके लिए? भौतिकी के लिए किया, किसे दिया गया है इस बार? Alain Aspect, John Clauser, Anton Zeilinger. इन्होंने क्वांटम यांत्रिकी में प्रयोग और कंप्यूटरिंग और क्रिप्टोग्राफी में तेजी से विकसित नए एप्लीकेशन के लिए आधार तैयार किया है। तो 3 लोगों को इस बार दिया गया है। एक क्वेश्चन पूछ लेगा एक, एक, एक नए क्वेश्चन। किन 3 विज्ञानियों को रसायन के लिए 2022 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? किसके लिए? रसायन विज्ञान की बात हो रही है, किसे दिया गया है बताइए? कैरोलिन वेटोजी, मार्टिन मियल डॉल और के वेरी शार्पलेस। तो ये आप लोगों को बता दूं कि ये आप देखेंगे ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहेगा, कैरोलिन बेटोजी, मार्टिन मेयल हॉल और के बेरी शार्पलेस, इन्हें दिया गया है रसायन विज्ञान के लिए। कैरोलिन बार्टोजी, मॉर्टन मेल्डल भी कहते हैं इन्हें, और और बेरी शार्पलेस। क्लिक केमिस्ट्री और बायो ऑर्थोगोनल केमिस्ट्री के विकास में अहम योगदान के लिए दिया गया है, तो ये भी याद रखिएगा। केंद्र सरकार ने किसी नए उपचुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया है, बताइए किसे बनाया गया है? भूपेंद्र बेनीवाल, राकेश शर्मा, अजय भांद्रू और सुनील गढ़वाल। अजय भांद्रू को, ठीक है। और देखिए चुनाव आयोग की अगर हम लोग बात करें, भारतीय निर्वाचन आयोग, जिसकी स्थापना की बात होती रहती है, क्या होती रहती है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात हो रही है। ये विधानसभा, विधान परिषद और राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन की व्यवस्था देखता है। और संवैधानिक संस्था है, अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना हुई है। 25 जनवरी 1950 को स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे, वर्तमान में राजीव कुमार आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो ये सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा, पूछ लेता है कई बार। अगला क्वेश्चन है, किसे वर्ष 2022 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? Max Ford, Minnie Charles, Annie Ernaux, Demi Jules को। तो एनी एनॉक्स को दिया गया है। इसमें क्या लगाओगे? सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा आपका। और दुनिया साहित्य के लिए दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है और 2022 के लिए नोबेल पुरस्कार फ्रांसीसी लेखिका एनी एनॉक्स को दिया गया है। और ध्यान दें पिछली बार ये अब्दुल रज्जाक गुरना को दिया गया था, तो ये भी याद रखिएगा। 2022 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार। साहस और निदानिक तीक्ष्णता जिसके साथ वह व्यक्तिगत स्मृति व्यवस्थाओं और सामूहिक प्रतिबंधों को उजागर करती हैं, इनके लिए जाना जाता है एन, एनी एनॉक्स को, ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा। एनी का जन्म 1940 में हुआ था। उनका पालन पोषण नॉर्मंडी फ्रांस के छोटे से शहर यवेटोट में हुआ है। और वर्ष 1974 में उनकी पहली पुस्तक क्लीन आउट के प्रकाशन के साथ हुई थी। उनके प्रमुख कार्यों में a women's story, happening, a girl's story, getting lost, ये उनकी किताबों के नाम है, तो ये भी याद रखिएगा। द ईयर्स को इंटरनेशनल मैन बुकर पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है इन्हें, एनी एनॉक्स को।
प्रतिवर्ष किस तारीख को विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है? ये किसकी बात हो रही है? विश्व शिक्षक दिवस की बात हो रही है। ये आप लोग बताइए, भारत में राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? ये आप लोगों को जरूर बताना है। पाँच अक्टूबर, छः अक्टूबर, आठ अक्टूबर, दो अक्टूबर। तो पाँच अक्टूबर को दुनिया भर में विश्व शिक्षक दिवस मनाते हैं और पाँच अक्टूबर को ही मान मनाया जाता है। और इस बार की थीम रखी गई the transformation of education begin with teachers. और ध्यान रहे, यूनेस्को की सिफारिशों को उन्नीस सौ छियासठ में संयुक्त राष्ट्र द्वारा स्वीकारने के बाद उन्नीस सौ चौरानवे में पहली बार विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया था। यहाँ यूनेस्को की बात हुई है तो इसके बारे में बता देता हूँ, इससे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। The United Nations Educational Scientific and Cultural Organization 16 नवंबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इसका कार्य शिक्षा, प्रकृति और समाज विज्ञान, संस्कृति, संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना है एक तरह से, ठीक है। तो इसमें आप लोग लगाएंगे ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा आपका। एलेस बियालियात्स्की और दो मानवाधिकार संगठन को किन क्षेत्र में वर्ष 2022 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? 2022 का शांति का नोबेल पुरस्कार की बात हो रही है, बताइए शांति का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? एलेस बियालियात्स्की और दो मानवाधिकार संगठन को किस क्षेत्र में वर्ष 2022 का नोबेल पुरस्कार? साहित्य, शांति, अर्थशास्त्र और चिकित्सा। तो ये शांति के क्षेत्र में मिला है ना, किसके लिए? शांति के क्षेत्र में मिला है। या आप देखिए नोबेल शांति पुरस्कार बेलारूस के मानवाधिकार अधिवक्ता हैं एलेस बेला वालियात्स्की, रूसी मानवाधिकारी संगठन है मेमोरियल और यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन है सेंटर फॉर सिविल लिबर्टी, इन्हें दिया गया है एक तरह से, ठीक है। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। यह पुरस्कार कई वर्षों तक उनके योगदान को मान्यता देता है जो सत्ता की आलोचना करने के अधिकार को बढ़ावा बढ़ावा देते हैं और नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए एक तरह से काम करते हैं। एलेस बिले बिले बियालात्स्की की बात करें तो 1980 के दशक के मध्य बेलारूस में लोकतंत्र आंदोलन के आरंभकर्ता माने जाते हैं। और रूसी मानवाधिकार संगठन मेमोरियल की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतासी में हुई थी और ये भी आप देखिए लोगों के अधिकारों के लिए लड़ती है। और रूसी मा यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन की बात करें सेंटर फॉर सिविल लिबर्टी, तो इसकी स्थापना 2007 में हुई थी। यूक्रेन में मानवाधिकार और लोकतंत्र को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से इसका उद्देश्य है मेन, तो ये भी याद रखिएगा, इन्हें शांति के क्षेत्र में दिया गया है। प्रतिवर्ष कपास दिवस वर्ल्ड कॉटन डे कब मनाया जाता है? कपास दिवस की बात हो रही है, बताइए। कपास दिवस सात अक्टूबर को मनाया जाता है, आठ अक्टूबर, नौ अक्टूबर, पाँच अक्टूबर। तो आपको बता दूं कि सात अक्टूबर को विश्व भर में, दुनिया भर में कपास दिवस मनाया जाता है और सात अक्टूबर को कपास का उत, के कपास के उत्पादन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से मनाया जाता है, क्योंकि कपास कपड़ा उद्योग के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इससे आप देखिए बहुत सारे लोगों को रोजगार भी मिलता है, समझ रहे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आठ अक्टूबर को आठ अक्टूबर 2022 को भारतीय वायुसेना ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? भारतीय वायुसेना की बात हो रही है, बताइए। अठासीवा, नवासीवा, नब्बेवा, तिरानवेवा। तो इसमें आप देखेंगे कि नब्बेवा मनाया है उन्होंने। कब हुई थी भारतीय वायुसेना की? क्योंकि आप सभी जानते हैं कि भारतीय सशक्त सेना का एक अंग है और जो वायु युद्ध लड़ती है, वायु से आप देखिए अंतरिक्ष से एक तरह से आप देखिए ऊपर से हमारी रक्षा करती है। इसकी स्थापना आठ अक्टूबर 1932 में हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। भारत के किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे डॉक्टर रहे मुलायम सिंह यादव का बयासी वर्ष की उम्र में डेथ हो गई है। और आप देखिए रक्षा मंत्री भी रहे हमारे देश के, ये भी आप लोग याद रखिएगा, मुलायम सिंह यादव। पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, तो आप सभी को मालूम होगा, तो उत्तर प्रदेश आपने लगा दिया होगा। जो अभी वर्तमान में अखिलेश यादव देखते हैं ना, वो भी मुख्यमंत्री रहे उत्तर प्रदेश के, तो उन्हीं के पिता हैं। और आप देखेंगे कि अखिलेश यादव अभी विधानसभा के विपक्ष के नेता भी हैं और जून उन्नीस सौ छियानवे से मार्च उन्नीस सौ अंठानवे तक विदेश रक्षा मंत्री भी रहे हैं और रक्षा मंत्री के रूप में इनका अच्छा एक तरह से कार्य माना जाता है। सात बार के सांसद भी रहे हैं और नेताजी के मशहूर थे नेताजी के और नाम से। और आप देखिए एक समय पहलवान भी की है इन्होंने। और समाजवादी पार्टी जो देखते हैं ना, उसकी स्थापना की थी, संस्थापक है उन्नीस सौ बानवे में की थी इन्होंने उसकी स्थापना, तो ये भी याद रखिए। और मुलायम सिंह यादव का जन्म 22 नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस में सैफई में हुआ था। 10 अक्टूबर 2022 में गुरुग्राम में इनकी डेथ हो गई थी। और देखिए वर्तमान में ये राज लोकसभा सदस्य थे, ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, उत्तर प्रदेश के बारे में और बता देते हैं। उत्तर प्रदेश आप देखिए कि लखनऊ इसकी राजधानी है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सबसे ज़्यादा राज्यों से सीमा लगती है। और यहाँ विधानसभा में 403 सीटें हैं। कितनी? 403 सीटें हैं। विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में इकतीस सीटें हैं, लोकसभा में अस्सी सीटें हैं। योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। तो राजनीति की दृष्टि से उत्तर प्रदेश काफ़ी महत्वपूर्ण है। कितने लोगों को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में 2022 का नोबेल पुरस्कार मिला है, बताइए।
अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, और ये उन्नीस सौ अड़सठ में शुरू हुआ था, याद रखिएगा, और पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था। ठीक है, ये आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए। तो ये दो तीन कितने लोगों को दिया गया? चार छः, तो तीन लोगों को दिया गया है। कितने? तीन लोगों को दिया गया है। अब आप लोग कहेंगे कि तीन लोग ये हैं कौन? तो आप देखेंगे इसमें बेन एस बर्नानके हैं, डगलस डब्ल्यू डायमंड हैं और फिलिप एच डाय डायबिग हैं। को अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में अर्थशास्त्र में का 2022 का ये पुरस्कार दिया गया है। ये बेन बर्नानके की बात करें तो 1930 के दशक की महामारी का विश्लेषण किया था, जो आधुनिक इतिहास में सबसे खराब संकट माना जाता है। डगलस डब्ल्यू डायमंड और फिलिप एच डायबिग की बात करें तो डायमंड और डायबिग दोनों ने सैद्धांतिक मॉडल विकसित करने के लिए मिलकर काम किया ताकि यह समझ सके कि बैंकों की इस उपस्थिति क्यों आवश्यक है और समाज में उनकी भूमिका उन्हें आसन्न पतन के बारे में अफवाहों के प्रति किस प्रकार संवेदनशील बनाती है और समाज इस भेद्यता को कैसे कम करता है, ये सब के बारे में एक तरह से बात की है। तो तीन लोगों को दिया गया है। इसमें आप देखिए कि पहले कौन है? बेन एस बर्नानकी, दूसरे हैं डगलस डब्ल्यू डायमंड और तीसरे हैं फिलिप एच डायबिग। ठीक है, तो इन तीनों के बारे में याद रखिएगा। हर साल प्रतिवर्ष विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है? विश्व डाक दिवस की बात हो रही है और खासकर आप देखिए भारत में सबसे ज़्यादा डाक आप लोगों को देखने को मिलते हैं। सात अक्टूबर, नौ अक्टूबर, दस अक्टूबर, बारह अक्टूबर कब मनाया जाता है बताइए? तो आप देखेंगे कि कब मनाया जाता है विश्व डाक दिवस? नौ अक्टूबर को मनाया जाता है। नौ अक्टूबर को, नौ अक्टूबर को विश्व दिवस, विश्व डाक दिवस आपका मनाया जाता है। ये आप लोग याद रखिएगा जरूर। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी और उसी साल पुनः पहली बार विश्व डाक दिवस मनाया गया था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और 1840 के समय इंग्लैंड में एक प्रणाली की शुरुआत की गई थी। इस प्रणाली के तहत जो भी डाक पत्र होते थे उन पर भुगतान पहले यानी प्रीपेड करना होता था। पोस्ट फॉर प्लेनेट इस बार की थीम रखी गई है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रतिवर्ष यानी कि हर साल विश्व मा-, मानसिक स्वास्थ्य दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस की बात हो रही है।
दस अक्टूबर, ग्यारह अक्टूबर, बारह, नौ अक्टूबर कब मनाया जाता है? तो आप सभी जानते हैं कि दस अक्टूबर को आपका विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। और मानसिक स्वास्थ्य की देखभाल के लिए एक तरह से लोग जागरूक रहें, क्योंकि आजकल लोग मेंटल स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी से लेकर हिस्टीरिया, डिमेंशिया, फोबिया जैसी मानसिक बीमारियों से जूझ रहे हैं। तो एक तरह से लोग जागरूक रहें, सचेत रहें, इसीलिए मनाया जाता है। और इस बार का एक तरह से नारा या विषय कह लीजिए, मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण को वैश्विक प्राथमिकता बनाए, इस बार की थीम रखी गई है। ठीक है। और डब्ल्यू एच ओ, आप देखिए महामारी ने आई जो कोरोना महामारी, तो डब्ल्यू एच ओ ने और इसकी ओर ध्यान दिलाने की कोशिश की है। ठीक है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार कोविड नाइन्टीन से महामारी से पहले दुनिया में आठ में से लगभग एक व्यक्ति मानसिक समस्याओं से पीड़ित था, तो ये भी याद रखिएगा। और उन्नीस सौ बानवे में उस समय उप महासचिव रिचर्ड हंटर के नेतृत्व में World Federation of Mental Health ने विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस बनाया, बनाया था, मनाया था। ठीक है, तो ये भी। और उन्नीस सौ चौरानवे में प्रथम विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस की थीम थी दुनिया भर में मानसिक स्वास्थ्य सेवाओं की गुणवत्ता में सुधार। चलिए यह W T O, W H O के बारे में बता देता हूँ, क्योंकि आप देखते हैं कि इससे क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार। आप देखते हैं कि क्या कर लेता है, कई बार पूछ लेता है डब्ल्यू एच ओ के बारे में। विश्व स्वास्थ्य संगठन की बात हो रही है, W H O World Health Organization. सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में इस, एक तरह से इसकी स्थापना हुई थी। जेनेवा स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस भी मनाते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन विश्व के देशों की स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर आपसी सहयोग और मानव को स्वास्थ्य संबंधी समझ विकसित करने कराने वाली संस्था है एक तरह से। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस पूर्व क्रिकेटर, किस पुरुष क्रिकेटर को सितंबर 2022 के लिए ICC player of the month award दिया गया है? बताइए। चार ऑप्शन है आपके सामने, बाबर, सूर्य कुमार यादव, डेविस मिलर, मोहम्मद रिजवान। आईसीसी यानी कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल की बात हो रही है, जिसकी स्थापना 15 जून 1909 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर दुबई यूनाइटेड अरब अमीरात में देखने को मिलता है। विश्व भर में क्रिकेट की प्रतियोगिता की नियंत्रक और नियामक संस्था है ये। तो मोहम्मद रिजवान को मिला है, पाकिस्तान के हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस महिला क्रिकेटर को सितंबर 2022 के लिए ICC player of the month award दिया गया है? शशिकला श्रीवर्धने, हरमनप्रीत कौर, सना मीर, शेफाली वर्मा। तो हरमनप्रीत कौर भारत की हैं, इन्हें दिया गया है। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक रहेगा।
कौन भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव बना है? खुडी राजस्थान, मोढेरा गुजरात, नौलखा महाराष्ट्र, मिंगेरी कर्नाटक। तो ये मोढेरा गुजरात में देखने को मिलेगा। गुजरात की राजधानी क्या है बताइए? गुजरात की राजधानी गांधीनगर, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र इसके पड़ोसी हैं। और एक मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में आप देखेंगे एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में छब्बीस सीटें हैं, ठीक है। और इसका क्षेत्रफल एक लाख छियानवे हज़ार चौबीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका गुजरात। तो इसमें मोढेरा लगाओगे गुजरात, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस की बात हो रही है। ग्यारह अक्टूबर है, बारह अक्टूबर, दस अक्टूबर या पंद्रह अक्टूबर को? तो आप देखेंगे ग्यारह अक्टूबर को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाते हैं। और एक तरह से आप देखें कि परिवार, समाज और देश के लिए बालिकाओं के महत्व को दर्शाने के लिए जाग, लोग जागरूक रहे हैं। और इस साल की थीम रखी गई है our time is now, our rights our future रखी गई है। और एक तरह से आप देखिए आजकल पुरुष महिलाओं में कोई भेदभाव नहीं बचा है। जहाँ भी लड़कियों को मौका मिल रहा है, बेहतर आप देख रहे हैं कि अपना कर्तव्य दिखा पा रही हैं, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, इंटरनेशनल गर्ल्स चाइल्ड डे की बात कर रहा हूँ ग्यारह अक्टूबर को। और चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाते हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और शुरुआत दिसंबर दो हज़ार ग्यारह में संयुक्त राष्ट्र द्वारा की गई थी और पहली बार ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार बारह को मनाया गया था। Our time is now, our rights our future इस बार की थीम रखी गई है, ठीक है। और लैंगिक असमानता के बारे में जागरूक करना के लिए एक तरह से जो असमानता फैली हुई उसे हटाने के लिए बात हो रही है। किस कार निर्माता कंपनी ने भारत की पहली fuel flex engine car launch की है बताइए? Tata, Jaguar, Volkswagen, Toyota. Toyota हो गई इसमें, टोयोटा। इसकी स्थापना कब हुई थी टोयोटा की? अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतीस में जापान में, ठीक है। तो ये भी याद रखिए, जापानी कंपनी है, ठीक है। टोयोटा मोटर निगम एक जापानी मोटर वाहन कंपनी है। और आर्ची जापान की टोयोटो टोयोटा में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा। अब्दुल लतीफ़ रशीद किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं, प्रेसिडेंट बने हैं बताइए? Iran, Iraq, Azerbaijan, Syria. तो ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि इराक के बने हैं। कहाँ के? इराक के। और बगदाद जिसकी राजधानी है, ठीक है। और मध्य पूर्व एशिया में आप लोगों को देखने को मिलेगा ये देश।
चलिए अगली तरफ चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, ये कह रहा है प्रतिवर्ष विश्व मानक दिवस किस तारीख को मनाया जाता है, बताइए। ग्यारह, एक, चौदह, पंद्रह या बारह अक्टूबर कब मनाया जाता है? तो आप देखें चौदह अक्टूबर को दुनिया भर में विश्व मानक दिवस मनाया जाता है। और चौदह चौदह अक्टूबर को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि मानकों का हर किसी के जीवन में काफ़ी अलग महत्व है। विशेष रूप से नियामकों, उपभोक्ताओं और उद्योग से जुड़े लोगों के बीच मानकों को हम माना जाता है। चौदह अक्टूबर विश्व मानक दिवस मनाया जाता है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, रख पाओगे या नहीं रख पाओगे। वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे की बात हो रही है। और उन्नीस सौ छप्पन में लंदन में पच्चीस देशों के प्रतिनिधियों की पहली सभा को चिन्हित करने के लिए इस तारीख को चुना गया था, जिन्होंने मानकीकरण की सुविधा के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन बनाने का फैसला लिया था। और आपका ये भी याद रखिए, आईएसओ का गठन एक साल बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था और पहला विश्व मानक दिवस उन्नीस सौ सत्तर में मनाया गया था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड भी आप लोग देखते हैं, भारत में मानक ब्यूरो। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष विश्व दृष्टि दिवस कब मनाया जाता है? अक्टूबर महीने के दूसरे गुरुवार गुरुवार को, अक्टूबर महीने के दूसरे शुक्रवार को, अक्टूबर महीने के दूसरे शनिवार को, अक्टूबर महीने के रवि, दूसरे रविवार को, अक्टूबर महीने के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है। ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। विश्व दृष्टि दिवस अक्टूबर महीने के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो ये भी पूछ लेता है कई बार आपसे। और इस बार तेरह अक्टूबर को मनाया गया था। इस बार की थीम क्या रखी गई? लव योर आई, यानी कि आंखों से प्यार एक तरह से। और अंधेपन और दृष्टिहीनता के मुद्दों पर ध्यान, लोगों का ध्यान आकर्षित करने के लिए तेरह अक्टूबर को विश्व दृष्टि दिवस मनाते हैं। और सन दो हज़ार में पहली बार ये लायंस क्लब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के साइट फर्स्ट अभियान के तहत मनाया गया था। अपनी आंखों से प्यार करें दो हज़ार बाईस की थीम है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जारी वर्ष दो हज़ार बाईस के ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान रहा है? और सबसे ज़्यादा विवाद भी रहा है इसका। आप देख रहे हैं कि हमारी सरकार इसकी आलोचना कर रही है, बोल रही है बिल्कुल गलत है, हमें जानबूझकर दिखाया गया है इसमें।
और भारत कह रहा है ऐसा नहीं है, तो सब चलता रहता है। हकीकत क्या है ये आप जानते होंगे। तो एक सौ तीनवा, एक सौ पाँचवा, एक सौ सातवां, एक सौ नौवां। तो आपको बता दूं कि एक सौ इक्कीस देशों में भारत का नंबर रहा है एक सौ सातवां, और पिछले साल हम लोग एक सौ एकवें स्थान पर थे एक सौ सोलह देशों की सूची में। और इसमें आप देखिए चार संकेतकों के आधार पर यह गणना की जाती है, अल्प पोषण, चाइल्ड वेस्टिंग, चाइल्ड स्टैंडिंग और बाल मृत्यु दर। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसमें अगर आप लोग देखें सबसे टॉप पर आपका बेलारूस, बोस्निया और हर्जेगोविना, चिली, चीन, क्रोएशिया, शीर्ष पांच देशों में शामिल है। चीन हमारा पड़ोसी टॉप पर है और बेलारूस पहले पर है। और नीचे से अगर सबसे खराब देखें तो चार Democratic Republic of Congo, Madagascar, Central African Republican और यमन शामिल है। हमारे पड़ोसी में देखें तो भारत एक सौ सातवें पर होगा, श्रीलंका चौंसठवें पर, नेपाल इक्यासी, बांग्लादेश चौरासी, पाकिस्तान निन्यानवे। आप सोचिए कि हम लोग गंभीर श्रेणी में बने हुए हैं। हमारे पड़ोसियों की अच्छी स्थिति है। नेपाल एक सौ नौवें स्थान पर है, यानी कि हमसे बुरी स्थिति में है नेपाल। चलिए, तो ये ध्यान देना होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष विश्व डाक विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? विश्व खाद्य दिवस की बात हो रही है। सोलह अक्टूबर, अठारह अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर, बीस अक्टूबर। तो आपको बता दूं कि ये सोलह अक्टूबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? सोलह अक्टूबर को मनाया जाता है। भुखमरी से पीड़ित लोगों की मदद करने और खाद्यान्न खाद्य यानी अन्न के महत्व के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए इस दिवस को पहली बार उन्नीस सौ इक्यासी में मनाया गया था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और उन्नीस सौ पैंतालीस में आप देखते हैं खाद्य एवं कृषि संगठन की स्थापना की गई थी, तो ये भी याद रखिएगा। इस दिन को मनाने के लिए हर साल एक नई थीम चुनी जाती है। इस साल थीम रखी गई है लीव नो वन बिहाइंड, यानी किसी को पीछे ना छोड़ें। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और वैसे भी भारत एक सौ सातवें नंबर पर आया है। चल अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में बंधन Bank के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? बंधन Bank के अमिताभ बच्चन, अक्षय कुमार, वीरेंद्र सहवाग, सौरभ गांगुली। बंधन Bank की स्थापना दो हज़ार एक में हुई थी, ये भी याद रखिएगा। हेडक्वार्टर कोलकाता में देखने को मिलेगा, तो इसमें सौरभ गांगुली होंगे। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। किस पुरुष पुरुष फुटबॉलर को दो हज़ार बाईस का बैलन डी और पुरस्कार दिया गया है? बताइए। Robert Lewandowski, Kevin De Bruyne, Karim Benze Benzema, Mohamed Salah. ये पहली बार अवार्ड दिया गया था उन्नीस सौ छप्पन में, ये भी याद रखिएगा। करीम बेंजेमा होंगे इसमें, करीम बेंजेमा, ठीक है, ये आप लोग जरूर याद रखिए, सी ऑप्शन है।
फ्रांसीसी फुटबॉलर हैं ये, तो ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, न्यायमूर्ति D I D Y Chandrachud Bharat के कौन से नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं? पैंतालीसवें, पचासवें, पचपनवें, बताइए। सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है तो आप सभी जानते हैं कि पचासवें बने हैं। और उनचासवें कौन थे? यू यू ललित। कौन? यू यू ललित। और यू यू ललित का स्थान लेंगे ये। और सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं तो हमारी सर्वोच्च अदालत है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। और आप देखेंगे इसकी स्थापना 28 जनवरी 1950 में हुई थी। और इसमें 34 न्यायाधीश देखने को मिलेंगे, जिसमें एक आपका मुख्य न्यायाधीश और 33 अन्य न्यायाधीश हैं। इनके अगर कार्यकाल की बात करें, सेवानिवृत्ति की उम्र की बात करें तो पैंसठ साल रखी गई है। ठीक है। किसे बीसीसीआई के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? बीसीसीआई की बात हो रही, क्रिकेट निकाय है ना हमारे देश की, board of control for cricket in India, जिसकी स्थापना दिसंबर 1928 में हुई थी। मुंबई में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। कपिल देव, सचिन तेंदुलकर, रोजर बिन्नी, जहीर खान, तो रोजर बिन्नी को बनाया गया है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। कौन व्यक्ति हाल ही में तरुण बजाज के स्थान पर भारत के नए राजस्व सचिव बने हैं? संजय मल्होत्रा, गोपाल वोहरा, गुरमीत सिंह, ऋषि सोनी। तो संजय मल्होत्रा बने हैं, संजय मल्होत्रा, सी ऑप्शन, क्या ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, जारी हुई हारून इंडिया वर्ष 2022 की दानदाताओं की सूची में किसी टॉप पर मिला है? ए अजीम प्रेमजी, शिव नादर, गौतम अदानी, मुकेश अंबानी। तो इसमें आप देखेंगे कौन दाताओं की सूची में, आप देखें हुरुन इंडिया परोपकारी सूची में एससीएल के शिव नादर को मिला है स्थान। ठीक है, और नादर ग्यारह सौ इकसठ करोड़ रुपए दान के साथ देश के सबसे उदार व्यक्ति, दानदार व्यक्ति बने हैं। इसके अलावा अलावा विप्रो के सतहत्तर वर्षीय अजीम प्रेमजी चार सौ चौरासी करोड़ रुपए मालाना सालाना दाज दान के साथ दूसरे स्थान पर हैं। Information technology company in S C L की बात हो रही है, शिव नादर इसके फाउंडर हैं, नोएडा में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। तो इसमें आप लोग शिव नादर हो गए। उल्फ क्रिस्टरसन किस यूरोपीय देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं?
बताइए। Sweden, Poland, Hungary, Italy. तो ये स्वीडन के बने हैं। कहाँ के बने हैं? स्वीडन के। स्वीडन यूरोपीय महाद्वीप में उत्तर में स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप में स्थित एक देश है। स्टॉकहोम इसकी राजधानी है, ठीक है। कौन भारतीय मूल के व्यक्ति ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बने हैं? अमन पांडा, दिलीप बोलैंड, राजेश डेविड, ऋषि सुनक। तो ये तो सभी आपको मालूम होगा कि ऋषि सुनक बने हैं। यूनाइटेड किंगडम भी आप लोग कहते हैं। और भारतीय मूल कहने का मतलब है कि इनके परिवार का संबंध भारत से रहा है। और बेहद ब्रिटेन उत्तरी आयरलैंड का यूनाइटेड किंगडम एक विकसित देश है और लंदन इसकी राजधानी है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। प्रतिवर्ष विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पोलियो दिवस की बात हो रही है। चौबीस अक्टूबर, पच्चीस अक्टूबर, छब्बीस अक्टूबर और आपके अट्ठाईस अक्टूबर। बताइए कब मनाया जाता है? तो चौबीस अक्टूबर को मनाया जाता है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या है? बिल्कुल सही है, चौबीस अक्टूबर को मनाया जाता है। उन्नीस सौ अट्ठासी में ग्लोबल पोलियो उन्मूलन पहल की स्थापना की गई थी। और पोलियो या पोलियो मेलाइटिस एक अपंग यानी विकलांग करने वाली घातक बीमारी है। पोलियो वायरस के कारण ये होती है, ठीक है। और जिस आप देखेंगे बारह अप्रैल उन्नीस सौ पचपन को इसे एक पोलियो टीका भी वैक्सीन का ईजाद हुआ था दुनिया भर में। पहला जोना जोनास सॉल्क द्वारा विकसित किया गया था टीका। तो ये भी याद रखना चाहिए आप लोगों को कई बार क्वेश्चंस। भारत में पोलियो टीकाकरण की शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी, ये भी याद रखना चाहिए। इस तरह के इन दिवस से क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है, क्या कर लेता है, कई बार पूछ लेता है। और दो हज़ार बाईस की थीम रखी गई है विश्व पोलियो दिवस, और उसके बाद माताओं और बच्चों के लिए एक स्वास्थ्य स्वस्थ भविष्य रखी गई है इस बार की थीम। तो इसकी थीम भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट डाटा इंटरनेट दिवस की बात हो रही है। छब्बीस अक्टूबर, सत्ताईस अक्टूबर, उनतीस, तीस अक्टूबर। बताइए कब मनाया जाता है? तो उनतीस अक्टूबर को मनाया जाता है। कब? उनतीस अक्टूबर को मनाया जाता है।
और कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय लॉस एंजल्स में एक छात्र प्रोग्रामर चार्ली क्लाइन ने उनतीस अगस्त उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर को पहली बार इलेक्ट्रॉनिक संदेश एलो प्रसारित किया था। और दूरसंचार प्रौद्योगिकी के इतिहास में इस महत्वपूर्ण घटना को मनाने के लिए पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस उनतीस अक्टूबर 2005 को मनाया गया था। तो ये भी याद रखना चाहिए मुझे लगता है, क्वेश्चंस पूछ लेगा आपसे। अगले क्वेश्चन है हमारे सामने, किस देश ने हाल ही में कोविड के खिलाफ दुनिया के पहले इनहेलेबल वैक्सीन लॉन्च की है? तो कौन कर सकता है? भारत, जापान, ब्रिटेन या चाइना हमारा पड़ोसी है जहाँ से कहते हैं कोरोना महामारी आई हुई थी। तो बीजिंग चाइना की बात हो रही है, बीजिंग इसकी राजधानी है चाइना, हमारा पड़ोसी भी है, आप सभी जानते हैं कि इसकी स्थापना की अगर बात होती है किसकी, तो हमसे दो साल बाद यानी कि उन्नीस सौ उनचास में ये आज़ाद हुआ था। हम लोग उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो गए थे। लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, पांच राज्यों की सीमा भी लगती है इससे, तो ये भी याद रखना चाहिए। और ये फिलहाल चीन में वैक्सीन की मुफ्त बूस्टर खुराक उन लोगों को उपलब्ध कराई जा रही है जिनका पहले ही टीकाकरण हो चुका है। वैसे इस प्रकार की वैक्सीन का फ़ायदा यह है कि सुई मुक्त इस टीके को अब वह लोग भी आसानी से ले सकते हैं जो टीका लगवाने पसंद नहीं करते हैं। ठीक है, बूस्टर खुराक। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, सुली लूला डी सिल्वा किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं? बताइए। फ्रांस, ब्राजील, जापान, स्पेन। तो ये चुने गए हैं कहाँ के? ब्राजील के। और ब्राजील दक्षिण अमेरिका का सबसे विशाल और महत्वपूर्ण देश है। इसकी ब्राजीलिया इसकी राजधानी भी है। तो बी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा। हर साल यानी कि प्रतिवर्ष पूरे भारत में इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस किस व्यक्ति की जयंती पर मनाया जाता है? ये आप लोग बताइएगा। सरदार वल्लभ भाई पटेल, बाल गंगाधर तिलक, लाल बहादुर शास्त्री, सुभाष चंद्र बोस। तो आपको मालूम होगा कि हमारे पहले होम मिनिस्टर, पहले उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर मनाया जाता है। और दो हज़ार चौदह से हर साल इकतीस अक्टूबर को नेशनल यूनिटी दिवस, राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। और अगर हम लोग किनकी, सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात करें तो देश को एक करने में इनका ही योगदान माना जाता है सबसे ज़्यादा। इकतीस अक्टूबर अठारह सौ पचहत्तर में इनका जन्म हुआ था और पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पचास में इनकी डेथ हो गई थी।
चलिए, तो ये भी याद रखिएगा, इसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल होंगे। तो इस तरह से आप देखिए जो आपकी अक्टूबर महीने में घटनाएं घटी हैं उनसे कौन-कौन सी आपकी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हो सकते हैं, उन्हें हम लोगों ने एक एक करके देखा है। अगली क्लास में हम लोग नवंबर 2022 में जो घटनाएं घट रही हैं उनके बारे में भी बात करेंगे हम लोग, उनसे कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं उन्हें भी हम लोग एक एक करके देखेंगे। आपका कोई सुझाव हो, सवाल हो तो ज़रूर आप लोग नीचे बता सकते हैं।